दोस्तों, अभी देख सकते हैं हमारे पास एक जमाबंदी है, जिसमें कि देख सकते हैं खाता नंबर, प्लॉट नंबर के सामने यहाँ पर जो है ये एरिया दिया हुआ है, यानी कि रकबा यहाँ पर लिखा हुआ है 1.56 डिसमिल। और इसी के नीचे जो देख सकते हैं यहाँ पर kul pariman जो है 0 दिया हुआ है, यानी कि इसमें जो है total rakba नहीं चढ़ाया हुआ है, total rakba में जो है 0 0 किया हुआ है। अगर आपके जमाबंदी में कुछ इस तरह का प्रॉब्लम है, total rakba 0 show कर रहा है, वहाँ पर जमीन जो है आपका kul pariman में जो है 0 दिख रहा है, तो उसको जो है parimarjan plus के वेबसाइट से बहुत ही आसानी से सुधारा जा सकता है। तो चलिए आज के इस वीडियो में kul pariman जो है total rakba 0 दिया हुआ है, उसको जो है parimarjan plus के माध्यम से आवेदन कैसे करना है आज के इस वीडियो में हम जानते हैं। जमाबंदी में total rakba को सुधार करने के लिए आपको जो है इस वेबसाइट पर आना है। इसका लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या फिर आप यहाँ से गूगल पर टाइप कर सकते हैं land record bihar, तो आप जो है इस वेबसाइट पर आ जाइएगा। आपको यहाँ से नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन मिलता है आपको parimarjan plus, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर जब पहली बार क्लिक कीजिएगा तो आपको जो है यहाँ से लॉगिन करने का ऑप्शन आएगा। अगर इसमें आप मोबाइल नंबर रजिस्टर किए हुए हैं तो आसानी से लॉगिन कर सकते हैं, या नहीं तो पहले आपको यहाँ से रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन पर जब भी क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से कुछ डिटेल को भरने का ऑप्शन आता है, यहाँ से पर्सनल डिटेल और यहाँ से एड्रेस को भर के बहुत ही आसानी से इसमें रजिस्टर कर सकते हैं। एक बार रजिस्ट्रेशन हो जाने के बाद आपको जो है यहाँ से दोबारा आना है लॉगिन करने के लिए। आप जो नंबर इसमें दिए हैं वो नंबर यहाँ पर डालना है और यहाँ से कैप्चा डाल के लॉगिन कर लेना है। इसमें जब लॉगिन कीजिएगा तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपको फिर दोबारा जो है परिमार्जन हेतु आवेदन करे पर जो है क्लिक करना है। यहाँ आने के बाद सबसे पहले तो आपको यहाँ पर नाम और ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर ये सब दिखाएगा। अगर नहीं भी दिखाए तो कोई दिक्कत नहीं है। आपको जो है यहाँ से सबसे पहला वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है, डिजिटल जमाबंदी में सुधार। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको जो है सबसे ऊपर वाला पर क्लिक करना है और यहाँ से प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है जमाबंदी को सर्च करने का ऑप्शन कि आप कौन सा जमाबंदी में सुधार करना चाहते हैं उसको आप यहाँ से सर्च करेंगे। तो सबसे पहले तो आप यहाँ से आपका ज़मीन का जो जमाबंदी है कौन सा ज़िला में है, ज़िला सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से उसका ब्लॉक सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ से मौजा को सेलेक्ट करना है कि आपका जो ज़मीन है किस गांव में है और यहाँ से ये जो हल्का है अपने आप आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ से भाग वर्तमान और पृष्ठ संख्या जो है यहाँ पर डालना है। तो आप देख सकते हैं आपके जो पहले का जमाबंदी है, आपके पास में जो पहले से पेपर है उसमें जो है ये भाग वर्तमान और पृष्ठ संख्या लिखा हुआ रहेगा, तो वो वाला आप यहाँ पर आसानी से डाल के सर्च कर सकते हैं। भाग वर्तमान और पृष्ठ संख्या डाल के यहाँ से सर्च जमाबंदी पर क्लिक कीजिएगा तो आपका जो है नीचे यहाँ पर दिखा दिया जाएगा कि किसके नाम से ज़मीन है, उसका खाता नंबर, खेसरा नंबर और भाग वर्तमान ये सब यहाँ पर दिखा दिया जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ से एक एरो मिलता है, इस एरो पर आपको क्लिक करना है।
उसके बाद आपको यहाँ से बहुत सारा ऑप्शन मिलता है, लेकिन आपको किसी कोई भी ऑप्शन में टिक नहीं करना है। देखिए सबसे पहले यहाँ पहला नंबर में रैयत का विवरण में सुधार के लिए ऑप्शन मिलता है, यहाँ से आपको ये नो पर ही रहने देना है, इसमें आपको यस नहीं करना है। उसके बाद नीचे आएंगे, आपको दूसरा में ऑप्शन मिलता है प्लॉट का, प्लॉट का विवरण, इसमें भी देख सकते हैं यहाँ पर क्या आप खाता खेसरा में सुधार करना चाहते हैं, तो यहाँ पर भी आपको नो ही रखने देना है। उसके बाद एक ऑप्शन और मिलता है, क्या आप कुल क्षेत्रफल में सुधार करना चाहते हैं, तो आप इसको यहाँ पर एस कर देंगे। चूँकि आपका जो है कुल क्षेत्रफल में सुधार करना है, इस तरह से ये पहले नो रहेगा तो आपको यहाँ से एस कर देना है। यहाँ से आप एस करेंगे तो यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन और खुलेगा। देखिए इस तरह से कुल क्षेत्रफल खुलेगा, यहाँ पर देख सकते हैं दिखा हुआ है कुल परिमाप 0। तो यहाँ से एक बार कुल क्षेत्रफल पर आप क्लिक करेंगे तो जो भी आपका क्षेत्रफल है वो यहाँ पर शो कर दिया जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर क्षेत्रफल आ गया है। उसके बाद नीचे जो है और इस सब में जो है इस सबको यहाँ से नो कर देना है, आपका वाला में पहले से ही नो रहेगा। उसके बाद आपको जो है नीचे डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ जब क्लिक कीजिएगा तो यहाँ बहुत सारा ऑप्शन आपको मिलेगा। आपको जो है इसमें भूमि विवरण में सुधार के लिए इस पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट कर लेंगे कि जो भी आपके पास पहले से उपलब्ध है वो वाला सेलेक्ट कर लेंगे। लगान राशि अगर पहले से रसीद है आपके पास, पुराना ऑफलाइन से कटा या ऑनलाइन से कटा हुआ, तो उसको यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से दस्तावेज, यहाँ पर जो है एक दस्तावेज संख्या डालेंगे। जो भी आपका दस्तावेज में देखिएगा तो कहीं ना कहीं आपको दस्तावेज संख्या मिल जाएगा लिखा हुआ। उसके बाद यहाँ से डेट डाल देंगे। डॉक्यूमेंट में देखिएगा तो आपको कहीं ना कहीं एक डेट भी मिल जाएगा, तो वो डेट को जो है यहाँ पर शो कर देना है। जारीकर्ता पदाधिकारी का नाम यहाँ पर पूछ रहा है, तो आप यहाँ से वो डॉक्यूमेंट को कौन जारी किया है उसका जो है यहाँ पर नाम लिखेंगे। अगर नहीं पता है तो एन ए लिख देंगे। उसके बाद यहाँ से दस्तावेज को अपलोड कर देंगे। जो भी आपके पास रसीद है वो रसीद को यहाँ पर अपलोड करेंगे। एक एम बी से रसीद कम होना चाहिए और पीडीएफ फाइल में होना चाहिए। उसके बाद यहाँ से प्रीव्यू पर एक बार क्लिक करेंगे। प्रीव्यू पर क्लिक करने के बाद आपका जो है सब डॉक्यूमेंट सब डिटेल को जो है आसानी से मिलाएंगे। हालांकि इसमें कुछ मिलाने का कोई बात तो है नहीं, क्योंकि आप सिर्फ यहाँ कुल रकबा को सुधार करना चाह रहे हैं, तो इसमें इसमें आप तो दूसरा चीज़ कोई चेंज नहीं किए हैं, तो इसलिए आप जो है फिर दोबारा से एक बार हालांकि चेक कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से आपको एक शपथ पत्र डाउन अथी अपलोड करना है। शपथ पत्र डाउनलोड करने के लिए देखिए यहाँ से डाउनलोड सेक्शन में आइएगा, यहाँ से हैप्पी डिपिट पर क्लिक कीजिएगा तो ये शपथ पत्र आपको मिलता है। यहाँ से जिनके नाम से ज़मीन है उनका नाम लिखेंगे, उनका पिताजी का नाम यहाँ लिखेंगे, मौजा लिखेंगे, थाना नंबर, हल्का, अंचल और जिला का नाम लिखेंगे। उस तरह से फिर जमाबंदी जिस जिला में है उसका यहाँ से जिला का नाम, अंचल लिखेंगे, हल्का लिखेंगे, मौजा का नाम लिखेंगे, थाना लिखेंगे, उसका वॉल्यूम संख्या यानी कि भाग वर्तमान और पृष्ठ संख्या यहाँ पर लिखेंगे, जमाबंदी नंबर लिखेंगे और नीचे जो है उनका एक सिग्नेचर और एक मोबाइल नंबर यहाँ पर लिखवा लेंगे। उसके बाद जो है आपको यहाँ से उस शपथ पत्र को स्कैन करके 500 केबी से नीचे में अपलोड यहाँ पर कर देना है।
और यहाँ से डिक्लेयर को यहाँ से एक्सेप्ट करेंगे और यहाँ से फाइनलाइज करेंगे। फाइनल सबमिट हो जाने के बाद आपको जो है एक आवेदन संख्या मिलेगा, तो आवेदन संख्या को जो है आसानी से प्रिंट का ऑप्शन मिलता है, उसको प्रिंट कर लेंगे। आपके द्वारा आवेदन किए गए परिमार्जन प्लस के माध्यम से उसको आप स्टेटस देखना चाहते हैं तो यहाँ से ट्रैक एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से अपना जिला का नाम सेलेक्ट करेंगे कि जो उनसा जिला में आपका ज़मीन था वो जिला को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से अंचल को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से अपना आवेदन संख्या, जो भी आवेदन संख्या आपको मिला है वो आवेदन संख्या यहाँ पर लिखेंगे और ये कैप्चा भर के यहाँ से सर्च पर क्लिक करेंगे। तो अभी आपका एप्लीकेशन कहाँ तक है ये अब यहाँ पर जो है आवेदन की स्थिति में दिखा दिया जाएगा। अभी देख सकते हैं ये जो है सबमिट हुआ है एप्लीकेशन और जो है ये आगे सीओ के पास ये फॉरवर्ड कर दिया गया है। तो इस तरह से अपने जमाबंदी को स्टेटस आसानी से चेक कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोग को वीडियो जरूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।